नमस्कार प्यारे साथियों, Vinayak Safalta study YouTube channel में आपका स्वागत है। आपके अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्लास कैसी लगी उससे संबंधित कमेंट अवश्य करें। साथियों, आज हम लेकर आए हैं गायों की नस्लों के उत्पत्ति स्थान और उपनाम, उपनाम और गायों की जो नस्लें हैं उनका उत्पत्ति स्थान, जो कि हमारे लिए पशु परिचर, कृषि प्रवेशक, JET, ICAR, LSA व अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं हेतु बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये क्लास संख्या रहेगी साथियों हमारी सात नंबर की। इससे पहले पशुपालन से संबंधित लगभग छः क्लास हो चुकी है, जो कि हमारे पशुपालन का जो प्लेलिस्ट है उस पर जाकर आप देख सकते हैं। अब हम एक नंबर के प्रश्न की ओर बढ़ते हैं साथियों। ये क्लास आपको बहुत अच्छी लगे, बुरी लगे, जैसा भी हो कमेंट अवश्य करें। एक नंबर के प्रश्न की ओर बढ़ते हैं साथियों। एक नंबर का प्रश्न देखिए हमारा, गिर, जो गिर गाय की जो नस्ल होती है उसका उत्पत्ति स्थान होता साथियों गिर जंगल, काठियावाड़ा, गुजरात। गिर का उत्पत्ति स्थान क्या है? गिर जंगल, काठियावाड़ा, गुजरात। जो गिर नस्ल है इसी से संबंधित गिर जंगल है। तो ये जो नस्ल थी गाय की, उसी नाम से उस क्षेत्र का नाम गिर जंगल पड़ा, जो कि काठियावाड़ा गुजरात में स्थित है। और इसके जो उपनाम हैं वो इस प्रकार हैं: रेंडी, रेंडी, काठियावाड़ी, सूरती तथा डेक्कन। इस प्रकार के ये उपनाम हैं। सूरती हमारे एक भैंस की नस्ल भी होती है, जो कि सबसे छोटे आकार की होती है। इस सूरती के नाम से गिर भी छोटी नस्ल होती है, इसलिए इसको सूरती के नाम से भी जाना जाता है। अगला जो हमारा जो नस्ल है वो रहेगी दो नंबर राठी। जो ये राठी नस्ल है ये संकरण से तैयार की गई है, जिसमें दो गायों का समावेश किया गया था साथियों। एक तो है रेड सिंधी और दूसरी साहिवाल। साहिवाल को क्यों लिया गया? क्योंकि ये देसी गायों में सर्वाधिक दुग्ध उत्पादन करती है। एक तो दुग्ध उत्पादन के साथ ही लैक्टोज की मात्रा सर्वाधिक होती है साथियों। किसकी? लैक्टोज। बात आती है कि ये लैक्टोज होता क्या है साथियों? लैक्टोज एक प्रकार का दूध में मीठापन पैदा करने वाला पदार्थ है, तत्व है, जिससे दूध का मीठापन हो जाता है, जो कि 5.2 प्रतिशत होता है। 5.2 प्रतिशत लैक्टोज की मात्रा होती है। इन दोनों के संकरण से राठी नस्ल तैयार की गई है साथियों।
ये राठी नस्ल का उत्पत्ति स्थान कौन सा है? उत्पत्ति स्थान की बात करें तो पश्चिमी राजस्थान के बीकानेर और श्री गंगानगर, इन दोनों जिलों में राठी का उत्पत्ति स्थान है। उपनाम देखिए इसका, राजस्थान की कामधेनु। राठी को राजस्थान की कामधेनु के नाम से जाना जाता है। अगले अगले और बढ़ते हैं, इस अगले जो नस्ल है उसकी ओर बढ़ते हैं साथियों। अगली नस्ल देखिए तीन नंबर, साहिवाल। साहिवाल अभी पिछले प्रश्न में भी इसकी चर्चा की गई थी, अब और चर्चा कर रहे हैं। साहिवाल का जो मुख्यतः उत्पत्ति स्थान है वो है मोंटगोमरी, पाकिस्तान। पाकिस्तान पाकिस्तान जिले का, वो देश का मोंटगोमरी जो जिला है उसमें साहिवाल का उत्पत्ति हुई थी और इसे उपनाम जो कि लोला है, लोला के नाम से जाना जाता है। साहिवाल को लोला के नाम से क्यों जाना जाता है साथियों? तो ये बात करते हैं इसकी त्वचा ढीली होने के कारण इसे लोला कहते हैं। और देसी गायों में सर्वाधिक दुग्ध उत्पादन इसकी मुख्य विशेषता है। लैक्टोज की मात्रा भी इसमें सर्वाधिक पाई जाती है। ये साहिवाल का उत्पत्ति स्थान, उपनाम और मुख्य कुछ दो विशेषताएं हैं। ये जो साहिवाल सर्वाधिक दूध देने वाली है ना देसी गायों में, इसके कई बार प्रश्न आ चुके हैं साथियों। अब ये पशु परिचर में भी हूबहू छपने वाला है। ये हमारी जो व्याख्यात्मक टेस्ट हैं ये बहुत ही शानदार सुपर डुपर रहेगा साथियों। अगले, अगली नस्ल की ओर बढ़ते हैं साथियों। अगली नस्ल देखिए चार नंबर, थार पारकर। थार पारकर जो नस्ल है ये थार पारकर जिला सिंध प्रदेश और पाकिस्तान देश है। इसमें थार पारकर की उत्पत्ति हुई थी जो कि गाय की नस्ल है। इसके उपनाम देखिए, इसे थार पारकर में होने के कारण थारी नाम सू, सफेद सिंधी और ग्रे सिंधी के नाम से जाना जाता है। अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। जो अगली नस्ल है वो है इस प्रकार, हरियाणवी। इसका उत्पत्ति स्थान है रोहतक, हरियाणा। क्या है? रोहतक, हरियाणा। अगले टॉपिक की ओर चलते हैं। अगला जो नस्ल है वो इस प्रकार है, मेवाती, जो कि उत्पत्ति इसकी हुई कोसी क्षेत्र व जो कि मथुरा में है और गुड़गांव के बीच का जो क्षेत्र है उसे मेवात क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। बात करें तो अलवर और भरतपुर, अलवर और भरतपुर क्षेत्र इसका मेवाती का उत्पत्ति स्थान है। अगले टॉपिक या नस्ल की ओर बढ़ते हैं जो इस प्रकार है, नागौरी।
बहुत ही प्रसिद्ध है नागौरी। इसका उत्पत्ति स्थान है नागौर व जोधपुर जिला साथियों। ये प्रसिद्ध क्यों है? सवाई चाल व तेज दौड़ने हेतु बहुत ही शानदार तरीके से प्रसिद्ध है। और देसी गायों में सर्वोत्तम भारवाही यानी कि भार ढोने के लिए सर्वाधिक प्रयोग भी की जाती है और सर्वाधिक वजन को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जा सकता है, जिसके लिए नागौरी पसंद प्रसिद्ध है। अगले नस्ल की ओर बढ़ते हैं साथियों। हमारी जो अगली नस्ल है वो इस प्रकार है मालवी। ये मालवी नस्ल मालवा क्षेत्र, मंदसौर, उज्जैन और मध्य प्रदेश राज्य में मालवी की उत्पत्ति हुई थी साथियों। अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। अगला जो टॉपिक है, नस्ल है, वो इस प्रकार है कांकरेज। कांकरेज कच्छ का रण गुजरात में है साथियों। इसका उत्पत्ति स्थान कहाँ हुई? कच्छ का रण गुजरात। ये भी सवाई चाल के लिए प्रसिद्ध है। क्यों प्रसिद्ध है? सवाई चाल। नागौरी और कांकरेज ये दोनों सवाई चाल हेतु प्रसिद्ध हैं साथियों। अगले, अगली नस्ल की ओर बढ़ते हैं। अगली जो हमारी नस्ल है वो इस प्रकार है अमृत महल। जो इसका उत्पत्ति हुई थी वो है मैसूर कर्नाटक। अमृत महल की उत्पत्ति कहाँ हुई साथियों? मैसूर कर्नाटक में। इसकी मुख्य विशेषता है भारत की सर्वोत्तम भारवाही नस्ल। और जो अभी हमने पढ़ा था नागौरी, वो किसकी है? राजस्थान की। राजस्थान में या देसी गायों में सर्वाधिक। और जो ये अमृत महल है ये भारत की सर्वोत्तम भारवाही नस्ल होती है साथियों। अगली नस्ल की ओर बढ़ते हैं। अगली नस्ल साथियों हमारी इस प्रकार रहेगी जर्सी। कौन सी? जर्सी नस्ल। इसकी उत्पत्ति कहाँ हुई? इंग्लिश चैनल जर्सी द्वीप इसका उत्पत्ति स्थान है। और जर्सी की एक मुख्य विशेषता है वो इस प्रकार है, इस नस्ल की गाय जल्दी युवा हो जाती है। ये दो वर्ष यानी कहें तो अठारह वर्ष से लेकर चौबीस वर्ष के बीच में गर्भधारण योग्य हो जाती है। जल्दी युवा का मतलब होता है गर्भधारण योग्य। और विदेशी गायों में सबसे अच्छी नस्ल भी कहा जाता है इसे। अगले नस्ल की ओर बढ़ते हैं साथियों। अगली नस्ल रहेगी हमारी इस प्रकार होलिस्टन फ्रीजियन। कौन सी है? होलिस्टन फ्रीजियन, जिसे एच एफ के नाम से भी जाना जाता है। और इसका जो मूल स्थान है वो है हॉलैंड नीदरलैंड। मूल स्थान क्या है इसका साथियों? हॉलैंड नीदरलैंड। विश्व में गायों में सर्वाधिक दुग्ध उत्पादन होलिस्टन फ्रीजियन का ही होता है। तो बात आती है कि कितना होता है, तो इसका दुग्ध उत्पादन है साथियों पाँच हजार से छः हजार लीटर प्रति ब्यांत।
प्रति ब्यांत, एक जो ब्यांत पड़ता है उसमें लगभग ब्यांत का मतलब है दूध देने का दस माह। ये दस माह में अपना जो दुग्ध उत्पादन है वो पाँच हजार से छः हजार लीटर करती है। अगली नस्ल की ओर बढ़ते हैं। अगली नस्ल रहेगी साथियों हमारी इस प्रकार। अब देखिए, गायों की नस्लों से संबंधित और गायों से संबंधित कुछ बिंदु हैं जो इस प्रकार हैं। राज्य में गो सेवा आयोग की स्थापना कब की गई? तेईस मार्च उन्नीस सौ पिचानवे। आगे बढ़ते हैं, अगला बिंदु रहेगा साथियों हमारा इस प्रकार। गोमूत्र से ऑर्गेनिक फिनाइल कहाँ तैयार किया जाता है? गाय के मूत्र से फिनाइल कहाँ किया जाता है? ऑर्गेनिक कार्बनिक, जो कि हिंगोनिया गौशाला जयपुर है। आगे बढ़ते हैं, आगे बिंदु की ओर बढ़ते हैं, वो इस प्रकार है साथियों। कामधेनु योजना की शुरुआत कब की गई? वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे अट्ठानवे में कामधेनु योजना की शुरुआत की गई। और राजस्थान गोवंश नस्ल सुधार एवं प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है साथियों? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बस्सी जयपुर में है। आगे बढ़ते हैं, ये आज की क्लास यहीं समाप्त की जाती है। जय हिंद, जय भारत।